दोस्तों, आज का हमारा ये वीडियो भी श्रमिक कार्ड धारकों के लिए ही है, क्योंकि इस वीडियो में श्रमिक कार्ड धारकों के लिए एक ऐसी योजना है जिसके अंतर्गत श्रमिक कार्ड धारियों द्वारा पाँच लाख रुपए का ऋण बैंक या फिर वित्तीय संस्थान से लिए जाने पर सरकार उसके ब्याज का पुनर्भरण खुद करेगी। तो अगर आप एक श्रमिक कार्ड धारक हैं तो इस वीडियो को पूरा और आखिर तक जरूर देखें। और अगर आप एक श्रमिक कार्ड धारक नहीं हैं और आपको भी अपना श्रमिक कार्ड बनवाना है तो श्रमिक कार्ड कैसे बनता है उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप उस वीडियो को देख सकते हैं। अब यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि सरकार की इस योजना का नाम है निर्माण श्रमिकों के लिए व्यावसायिक ऋण पर ब्याज की पुनर्भरण योजना। तो आखिर ये योजना क्या है, इसके क्या-क्या लाभ हैं, इसकी क्या पात्रता है, इसका फॉर्म कैसे और कहां से भर सकते हैं और इसके फॉर्म भरने के लिए क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, सब कुछ जानेंगे इस वीडियो में। तो चलिए फिर जानते हैं इस योजना के बारे में। उद्देश्य और लाभ। दोस्तों, इस योजना का उद्देश्य है श्रमिक कार्ड धारकों को व्यावसायिक ऋण के ब्याज से मुक्त करना और इसके लिए सरकार श्रमिक कार्ड धारकों द्वारा व्यवसाय के लिए बैंक या वित्तीय संस्थान से ली गई अधिकतम पाँच लाख तक की राशि के ब्याज का पुनर्भरण खुद करती है और यही इस योजना का लाभ है। अब बात करते हैं इस योजना की पात्रता के बारे में। तो इसमें श्रमिक कार्डधारी हिताधिकारी के रूप में पंजीकृत होना चाहिए और वो अपना अंशदान समय समय पर जमा करवाता हो। इस योजना के अंतर्गत सिर्फ व्यावसायिक ऋण के लिए ही अधिकतम पाँच लाख रुपए की राशि के ब्याज का पुनर्भरण सरकार करेगी। श्रमिक कार्ड धारकों द्वारा व्यावसायिक ऋण पर ब्याज चुकाने का प्रमाण पत्र प्रस्तुत करना होगा। अगर पति और पत्नी दोनों श्रमिक कार्ड धारी हैं तो इस योजना का लाभ दोनों में से एक को ही मिलेगा। अब बात करते हैं इस योजना में आवेदन करने के लिए जरूरी दस्तावेजों के बारे में। तो इसमें सबसे पहले श्रमिक कार्ड धारक का पंजीयन परिचय पत्र, वित्तीय संस्थान या बैंक से ऋण स्वीकृत होने का प्रमाण पत्र, ऋण पर वर्ष में भुगतान किए गए ब्याज का प्रमाण पत्र, आधार कार्ड और जन आधार कार्ड, बैंक पासबुक के उस पृष्ठ की प्रति जहां पर उसके खाते की जानकारी हो। इसके अलावा श्रमिक कार्ड धारक द्वारा अन्य किसी जगह से ऋण बकाया नहीं होने का स्वप्रमाणित प्रमाण पत्र। तो ये सभी डॉक्यूमेंट्स इस योजना में आवेदन करते वक्त काम आएंगे। इसके साथ ही श्रमिक कार्ड धारक द्वारा एक साल की अवधि में आवेदन करने से पूर्व नब्बे दिन काम पर कार्यरत होने का प्रमाण पत्र और भरा हुआ फॉर्म भी इस योजना में डॉक्यूमेंट्स के रूप में काम आएगा। अब बात करते हैं इस योजना के आवेदन के बारे में कि इसका आवेदन कहां से और कैसे किया जा सकता है। तो अगर आपको कंप्यूटर का नॉलेज है तो आप घर बैठे इसका आवेदन S S O I D के माध्यम से कर सकते हैं, नहीं तो फिर आप किसी ई मित्र चालक या फिर सी एस सी चालक के पास जाके इसका आवेदन करवा सकते हैं। तो ये थी आज की हमारी वीडियो जिसमें मैंने आपको इस योजना की पूरी जानकारी दी। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। मिलूंगा एक नई वीडियो में एक नई योजना के साथ, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।